Assalamu alaikum students, hope you will all be fine. I am teacher Nazish of class 4. Today we can start our lecture computer page number 99. जैसा कि हम लोगों ने पहले अपने वो लेक्चर्स के अंदर अपना यूनिट सेवन कंप्लीट किया था, आज हम अपना unit number chapter number eight start करेंगे इंटरनेट। आजकल के दौर में तो हम सब जो हैं इस नाम से बहुत फेमिलियर हैं इंटरनेट से। इंटरनेट जो है वो हम लोग यूज़ करते हैं, हम लोग सब जो हैं इसको मुख्तलिफ़ इसके फ़ीचर्स, इसके एडवांटेजेस जो हैं वो अवेल करते हैं इंटरनेट के। अब क्या है इंटरनेट, वैसे है क्या चीज़ इंटरनेट का अगर आप वैसे देखें और उसका मीनिंग देखना चाहें तो इंटरनेट क्या है कि when group of computers connected to each other, कि जब एक या एक से ज़्यादा आपके मोबाइल या कंप्यूटर्स एक दूसरे से अटैच होते हैं, एक दूसरे से अपनी इंफॉर्मेशन, अपनी चीज़ों को शेयर करते हैं, that's called internet. आज हम पढ़ेंगे पेज नंबर 99 पे, हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, इसकी रीडिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखें ये पिक्चर के अंदर जो ये आपको बॉय नज़र आ रहा है वो क्या कह रहा है, mummy you require some ingredients urgently to prepare dinner for guest. यानी कि वो कह रहे हैं कि हमें जो है वो कुछ डिनर को प्रिपेयर करने के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत थी और लोकल मार्केट जो थी वो हमारी बंद हो चुकी थी। What will you do now, अब हम क्या करेंगे? तो उसकी मदर उसको क्या कह रही हैं, don't worry dear, it will use the internet of the shop and purchase the ingredients we need. Let us now learn about the many uses of the internet. अब हम इसके बारे में बहुत ज़्यादा यूजेस पढ़ेंगे इंटरनेट के। You know how to work on a computer, हम जानते हैं कि हम कंप्यूटर पे कैसे काम करते हैं, हम सबको पता है, मुझे पता है, आप भी सारे अपना कंप्यूटर यूज़ करते हैं। जैसे आजकल आप Online Lectures ले रहे हैं, ये Online Lectures जो हैं वो किस तरीके से आपकी तरफ पहुंच रहे हैं, जो है सिर्फ़ और सिर्फ इंटरनेट की मदद से। अगर आपका इंटरनेट जो है वो नहीं चलता तो मेरे Online Lectures भी आप तक जो है वो नहीं पहुँचते। The fascinating part about computer is that they can be connected to each other. जो सबसे जो फैसिनेटिंग बात है, जो तखलियाती बात हमें लगती है, वो ये होती है कि एक जो कंप्यूटर है वो दूसरे के साथ अटैच होता है। और कौन सा जो नेटवर्क है, a network is formed when two or more computers are connected to one another. These computers are connected through wires, satellites and various other ways. अब ये मुख्तलिफ तरीक़ों से जो कंप्यूटर हैं वो कनेक्ट किए जाते हैं। सबसे पहले हम किसके बारे में पढ़ेंगे, इंटरनेट के बारे में। The smaller networks can in turn be connected to one another from bigger networks. This results in network with a large number of computers in it. अब इसके अंदर मुख्तलिफ सारे कंप्यूटर्स आते हैं, जिसमें ये देखें कीवर्ड आप देखें नेटवर्क का, a group of computers connected to each other. एक ग्रुप है कंप्यूटर्स का जिसके अंदर जो है वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, that's called keyboard. जो ये हमारा कीवर्ड था नेटवर्क का, कि जब दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर कनेक्ट होते हैं एक दूसरे से, that's called internet. अब देखें यूजेस ऑफ इंटरनेट, देखें यूजेस ऑफ इंटरनेट क्या है। ये देखें ये पिक्चर जो है ये आपका कम्युनिकेशन होती है, क्योंकि आप एक एक लैपटॉप से दूसरे लैपटॉप पे जब अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे होते हैं थ्रू इंटरनेट, तो आप उसके सारी अपनी जो थिंकिंग है, अपनी जो फीलिंग्स हैं वो दूसरे तक एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, या अपनी जो आपकी नॉलेज है वो दूसरे तक कन्वर्ट कर रहे होते हैं।
यूजेस ऑफ इंटरनेट क्या है? The use of the internet has grown greatly over the years because of multiple services that can be accessible has become an important part of our everyday life. अब तो जो कंप्यूटर है वो उसने बहुत ज़्यादा जो चीज़ें हैं वो वेरिएशंस आ गई हैं। अब कंप्यूटर के बहुत ज़्यादा हमें जो है वो फ़ायदे मिल गए हैं। पहले इंटरनेट जो था या कंप्यूटर जो था वो इतना आम नहीं था, लोग इससे फ़ैमिलियर नहीं थे, बल्कि ये ज़्यादा से ज़्यादा किसी कंपनीज़ में, स्कूल्स में या किसी डिपार्टमेंट्स में यूज़ होता था, जैसे आपकी आर्मी ऑफ आर्मी में या मुख्तलिफ जो डिपार्टमेंट्स थे जहाँ पर आपके रिकॉर्ड की ज़रूरत होती थी तो वहाँ पर आप इंटरनेट को या कंप्यूटर को यूज़ करते थे। लेकिन आजकल तो ये हर जगह पे यूज़ हो रहे हैं। हम उसको गूगल सर्च में, हम आपको उसको प्ले स्टोर, उसको हर तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसके एडवांटेजेस क्या हैं? You can acquire information on any topic. अगर आपको कहीं किसी भी बात पे मसला आया तो आप उस टॉपिक पे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। You can chat with people and send and receive emails. आप दूसरे लोगों से बात कर सकते हैं, उनको अपना मैसेज भेज भी सकते हैं और वो आपको भेज सकते हैं। You can buy products on the internet. आप अपनी ख़रीदारी भी इंटरनेट पे कर सकते हैं। आप किसी भी ब्रांड पे अगर कोई चीज़ लेना चाह रहे हैं, आप उस ब्रांड का नाम खोलेंगे इंटरनेट पे, आप उस चीज़ को सिलेक्ट करेंगे, उसका ऑर्डर देंगे तो वो चीज़ आपके घर के दरवाजे तक पहुँच जाती है। You can listen to music, watch movies and play games on it. You can book tickets and pay bills. यानी कि हम सारे काम जो हैं अपने मोबाइल के गेम खेलने से लेके अपनी ख़रीदारी तक अपनी हर चीज़ जो है वो कंप्यूटर के ऊपर कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका है I S P. In order to connect the computer to the internet you need a connection from an I S P. अब आपको कंप्यूटर को इंटरनेट के साथ, अब ये आपके पास अगर आपके पास एक लैपटॉप है या कंप्यूटर मौजूद है, इसको आप किस तरीके से इंटरनेट से कनेक्ट करेंगे, किस चीज़ की आपको ज़रूरत होती है? I S P. I S P क्या होता है? Internet service provider. I S P, I means internet, S means service, P means provider. यानी कि वो कंपनी या वो चीज़ जो कि आपको इंटरनेट की सर्विस जो है वो मुहैया करती है, तो उसको क्या कहते हैं? I S P. Through I S P is a company that provides internet access to the user. The I S Ps provide hardware device such as modem or a router to connect your computer to the internet. अब आप देखें ना कि आपने घरों में अगर वाईफाई यूज़ कर रहे हैं तो आपके मॉडम्स लगे होंगे, आप मॉडम यूज़ करते हैं ना, आप मॉडम देखते हैं कि उसके अंदर से सिग्नल्स जो हैं वो आपके होते हैं। अगर आप वाईफाई किसी के साथ शेयर कर रहे हैं तो आपने रूटर्स अपने घरों में लगाए होते हैं जो कि आपके सिग्नल्स को कैच करते हैं। उसके बाद जो है आपके मोबाइल के ऊपर वाईफाई के सिग्नल्स आते हैं ताकि आप उसको मोबाइल मोबाइल इंटरनेट की सहूलत को यूज़ कर सकें। आपका ये वाला भी कीवर्ड है I S P का, internet service provider, a company that provides internet access to its users. यानी कि आज के लेक्चर में आपने पेज नंबर 99 और 100 पढ़ा और उसके अंदर आपके जो दो कीवर्ड्स हैं आप इसको याद करेंगे और इंटरनेट के बारे में मज़ीद रिसर्च करेंगे कि इसके आप मुझे पॉइंट्स लिख के अपने एक पेज के ऊपर भेजेंगे कि इंटरनेट को और किन किन चीज़ों में यूज़ किया जा सकता है।